सो फाइनली दोस्तों, अब आपको Hero Splendor Plus के एक्सटेक वेरिएंट में आपको नया वेरिएंट देखने को मिल सकता है, जो कि आपको पता है कि मार्केट में hero की जब एक्सटेक आई थी Splendor Plus में तो इसका जो काफ़ी अच्छा खासा बोलबाला था, लगा था कि बहुत ज़्यादा सेल लेकर के आएगी, लेकिन मार्केट में अगर आप अभी भी देखने जाओ तो बहुत ही कम बाइकें ही एक्सटेक वेरिएंट के साथ रोड पर चलती हैं। और इसकी जो सीधी सीधी जो प्रॉब्लम है, जो वजह है, जो मजबूरी है, जो लोग नहीं खरीद रहे हैं, वो है इसका बहुत ही छोटा सा मिनिमलिस्टिक सा डिस्प्ले, जो कि आपको पता है कि काफ़ी छोटा सा है और उतना जचता भी नहीं है। उसके अलावा अगर देखा जाए तो एनालॉग वाला जो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर था वो काफ़ी बड़ा था, बल्कि था, अच्छा लगता था, इसके वाइज़र पर वो अच्छा लगता था। लेकिन वहीं अगर देखा जाए तो एक्सटेक वाला बस डेढ़ इंच का अगर देखा जाए चौड़ाई है और करीब तीन साढ़े तीन इंच की लंबाई है। तो इस वजह से इसकी जो विजिबिलिटी है वो इतनी घटिया है, इतना ख़राब लगता है देखने में कि लोगों ने इसे ख़रीदने से बिल्कुल जैसे नकार दिया हो। और इसी वजह से अब आपको Splendor Plus के एक्सटेक वेरिएंट में नया डिस्प्ले देखने को मिलने वाला है, क्योंकि अब इन्हें एक्सटेक तो बेचना है, क्योंकि मार्केट में ये आगे आ चुके हैं, सुपर splendor में भी दे ही चुके हैं, तो अब इन्हें एक्सटेक तो बेचना है और नया डिस्प्ले डालने के बाद ही ये बेच सकते हैं, इनको ये भी मालूम पड़ चुका है। और प्राइस भी ऑलरेडी इसकी जो है वो करीब करीब बानवे हज़ार रुपये के ऊपर जा चुकी है। तो कहीं ना कहीं अगर देखा जाए तो बानवे हज़ार रुपये के अंदर सौ सीसी का इंजन अगर बेचना हो तो आपको कुछ ना कुछ तो धमाकेदार करना होगा। बाकी बात रही इसके इंजन की स्पेक्स की, तो वही इसमें सौ सीसी का इंजन लगा है, जो कि seven point nine B H P की पावर सात हज़ार आर पी एम पर देता है और eight point zero five N M का टॉर्क छः हज़ार आर पी एम पर देता है। बाइक का अगर माइलेज की बात की जाए तो पैंसठ अड़सठ ऐसा माइलेज आपको देखने को मिल जाता है। कुल राइडिंग रेंज की बात की जाए तो 588 किलोमीटर 600 किलोमीटर तक भी आप इसे खींच सकते हो। टॉप स्पीड 90-95 तक, बस इससे ज़्यादा और नहीं। लेकिन वहीं अगर देखा जाए तो इसमें एक प्रॉब्लम अभी भी है, वो ये है कि इसमें आपको केवल चार स्पीड का मैनुअल गियर बॉक्स मिलता है, जो कि कहीं ना कहीं पाँच स्पीड के गियर बॉक्स वाला सिस्टम होता तो ये बाइक ज़्यादा अच्छे से बिकती, जो कि आपको सुपर splendor में मिल जाता है। लेकिन यहाँ पर आपको वही चार स्पीड का मैनुअल गियर बॉक्स, और अगर इसके फ्यूल टैंक कैपेसिटी देखी जाए तो 9.8 लीटर की है, जो कि ठीक ठाक है। काफ़ी हायर सीसी की बाइकें भी इतना ही कैपेसिटी लेके चलती हैं, तो ठीक है। रिजर्व फ्यूल इसमें वन लीटर का डाला जाता है, जो कि आपको इतना कंपनी कहती है कि मेंटेन रखो, लेकिन कोई कंपलसरी नहीं है। वेट मल्टीप्लेट वाली आपको यहाँ पर क्लच मिल जाती है। सस्पेंशन जो है वो बहुत ही बेसिक से है, जो कि थोड़ा बहुत तो यार इसे तगड़ा मोटा अच्छा खासा करना चाहिए, जो कि फ्रंट में है टेलीस्कोपिक हाइड्रोलिक शॉक एब्जॉर्बर्स और रियर में है फाइव स्टेप में हाइड्रोलिक शॉक एब्जॉर्बर्स। इसके टायर प्रोफाइल की बात की जाए, फ्रंट का दिया गया है अस्सी सौ अठारह का और रियर दिया गया है अस्सी सौ अठारह का। ट्यूबलेस टायर दिए गए हैं, जो कि ठीक है, जो मिल जाता है बहुत है। बाइक का टोटल वेट काफ़ी कम है, जो कि 112 के है। सीट हाइट की बात की जाए तो सात सौ पचासी एम एम है, जो कि थोड़ी सी ज़्यादा है, ऐसे ज़्यादा नहीं है, मैं मजाक कर रहा था। और इसके ग्राउंड क्लियरेंस की बात की जाए तो वो एक सौ पैंसठ एम एम है, जो कि ठीक ठाक है। आप आसानी से अच्छे खासे गाँव की मेड़ों को पार कर सकते हो, जो कि आपको पता है कि रूरल एरियाज में ज़्यादा बिकती है। बाकी अभी तक इसमें डी आर एल देखने को मिल जाते थे, ओडोमीटर, टेकोमीटर, जो भी इन्फॉर्मेशन है वो डिजिटली दिखाई देती थी। तो ये सब तो ठीक है, मैं कहता हूँ इसमें मोबाइल की कनेक्टिविटी भी ठीक है और साथ में इसका यूएसबी कनेक्टर भी ठीक है, जिससे आप अपने स्मार्टफोन को on the way on the road charge कर सकते हो। लेकिन एक चीज़ जो मैंने आपको बताया कि इसका जो डिस्प्ले वो काफ़ी छोटा है और इसके वाइजर के साथ जचता नहीं है। आप खुद भी अगर शोरूम पर जाओगे तो आपको महसूस हो जाएगा ये चीज़ कि यार कुछ तो मिसिंग है यहाँ पर, कोई तो पैनल और डालना था जिससे ये प्लास्टिक पार्ट थोड़े से भर जाते हैं। जब नया डिस्प्ले आ जाएगा तो देखते हैं कि वो नया डिस्प्ले कैसा है, कौन सा है, कितने साइज़ का है और कलर उसका क्या है, नेगेटिव है या फिर कलर है। तो दोस्तों आपको मेरी ये वीडियो कैसी लगी जल्दी से नीचे कमेंट में बता देना। भाई वीडियो अच्छी लग गई है लाइक जरूर कर देना। चलिए फिर मिलते हैं किसी और एक अमेजिंग सी वीडियो में। तब तक यार प्लीज़ ख्याल रखना अपना और अपनी bikes का। Bye bye.